लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था इवालुटिंग दे सर्च अंडिस्प्ले मार्केटिंग इस वीडियो के अंदर हम देखेगे साइटिंग अपर सोशल मीडिया स्राटेजी कि जिस तरीके से शोशल मीडिया का आज यूज हो रहा है अलग-अलग तरीके से अलग-अलग एज ग्रूप के लोग आज इसको प्रिफर कर रहे है यूज करना जितने ज्यादा लेवल पे वो लोग यूज कर रहे है जैसे हमने सेकंड वीडियो के इंदर दिखा था कि हूई इस यूजिंग शोशल मीडिया तो जिस परसंटेज पर जो टोटल नंबर ओफ इंटरनेट यूजर है और जितने परसंटेज में शोशल मीडिया यूजर साथ बलड रहे है जैसे ट्वीटर है फेस्बुक है लिंक्टिन है पी इंट्रेस है इंस्टा ले लो वाट्सप ले जाओ क्योंकि यह बहुत ही बड़ा एडिया है बहुत सारे लोग आपको मिलेगे तो हो सकता है कि आप अगर परपर्पर्स लेके ना जाओ तो आप लॉस्ट हो जाओगे और साथ आप अपना परपर्पर्स रिजॉल ना कर पाओ ऐसे बाड़ा मार्केटिंग रेफर्स तो दब प्रॉसस उप गानिग ट्राफिक और अटेंचन ट आप शूचिल लीडिया साइट से उसके त्रू जो ट्राफिक के और अटेंचन गेन करने की जो प्रॉसस होती है उसकों सोचिल मिद्या मांकेटिंग गते जैसे हम क्या कर सकते हैं, हम social media पे अलग-अलग business के pages बना सकते हैं, paid ads भी कर सकते हैं, जो organically process होती है, यहीं बहुत सारे इसे vital messages होते हैं, कि बहुत सारे business की product or services की images, जो अपने friend के तुरों share कराते हैं, और viral कराते हैं, location के तुरों आप logo के बीच में जा सकते हैं, demographics को follow करके आप logo के बीच में जा सकते हो, so particular customer segment को identify करके आप उनके बीच में marketing कर सकते हैं, तो social media आपके लिए बहुत सारे चीज़े लेके आता है, और आपके पस बहुत सारे varieties of options रहेगे, जिसके थो आप online marketing कर पाऊगे, so आई यह देखते हैं कि इसमें strategies कितनी important रहती है, जब हम brands चल रहे, word level पर कोई topic चल रहा है, जो discuss करने जासा है, उन पर discussion चलती रहती है, उसके बाद बहुत सारे brands की images आती है, जिस पर हम like करते हैं, जिसको हम share भी करते हैं, वो सभी images जो है वो particular business की brand को increase करने में help कर दिये, जैसे मैंने आपको पता है, social media पर बहुत सारी activity चलती ही रहती है, बहुत सारी conversations चलते रहते हैं, तो हम किसी भी conversation के बीच में जाके हमारी product or services को promote कर सकते हैं, या फिर हम हमारी product or services को promote करने के लिए कुछ नया promotional conversation start भी कर सकते हैं, बहुत ही अलग अलग तरीके से social media का use होता रहता है, social media के पास potential है जो आपके business को transform कर सकती है और उसको grow करने में help out कर सकती है, पर उसके लिए बहुत ही ज़रूरी होती है, बहुत important होती है strategies, बहुत सारी creativity आपको करनी पड़ीगे, बहुत सारे vital messages के थुरू बहुत सारे stuff के थुरू आपको लोगों के बीच में जाना पड़ेगा, थोड़ा बहुत luck भी वहापर matter करेगा, because यह एक open market है, जहापर बहुत type के अलग-अलग person अगर आप कुछ भी गलत करोगे, तो social media के ओपर यह जल्दी highlight हो जाता है, और लोग इसको wrong consider करके उसको भी फटावर share करेगे, और जिसके थूरू वाइडली जितना आप अपने business को promote कर सकते होतना है, अगर आपसे कुछ गलत हो गया, for example, particular shop बनाने वाली कमनी थी, उसने controversial ad बनाई थी, जिसका negative impact पड़ा social media पर और वो ad को इतना social media पर spread किया गया, कि वो ad कमनी को बंद करने पड़ी, तो इस तरीके से कुछ अगर आप गलत करोगे, तो भी social media उसको भी observe करा है, और उसको भी logo तक पहुचाएगा, spread करेगा, तो आपको बहुत ध्यान रखना है यह च अगे निकली activities आप perform कर सकते हो, जैसे viral messages हो गया, pages बना के उसको promote करो, वहाँ से भी आप एक website के level का काम आप social media से ले सकते हो, जो आप Facebook और Twitter जैसी companies बहुत ही अच्छे दरीके से provide करें, जो आप business को promote कर सकते हो, उसको through, so basically हम जो focus करेगे वो three medias पर करेगे, जो है Facebook, Twitter and LinkedIn, जो सबसे ज्यादा तीन social media use होते हैं, हम उनके बारे में discuss करेगे, और इनको ही consider करके हमारी strategy build up करें, सबसे बिले social media की कोई भी activity आप start करो, तो सबसे बिले most important चीज़ होती है time, कि आपको time निकाल के वहाँ activity start करनी पड़ेगी, आपको अपने content को effective बनाना पड़ेगा, और images जो ह आप resources कौन सा use करें, means कि आप किसको train कर रहे हो, कि आप उस बंदे को वहाँ पर रखने वाले हो, तो आपको बता दो कि आपका business का क्या perspective और आपकी इस तरीके से जाना चाते हो, अगर आप किसको freelancing के तो आपके work दे रहे हो, तो उसको अपना purpose और objectives बताओ, अगर आप खु Two tips आपके लिए यहाँ पर highlight किये, जो आपको help out करेगी, social media marketing की strategy बनाने के लिए, सबसे पहले आपको determine करना your business objective for social media, कि आपके business का objective क्या है, आप brand build up करना चाते हो, अपने customer का track करना चाते हो, sales करना चाते हो, और अपने fan से engage करना चाते हो, तो सबसे बहले अपना purpose आप उनको influencer के तोर पर consider करना चाते हो, आप उनको end user के तोर पर या बायर के तोर पर target कर रहे हो, आपकी audience या जो engagement है, वो किस तरीके से बनाना चाते हो, और कहां बनाना चाते हो, कौन से medium के तुरू बनाना चाते हो, ये सभी चीज़े आपको पहले study करने पड़ेगी, फिर आपको आगे बढ़ना है तो business को समझ लिया audience को समझ लिया again एक button चूज करना है hot button इसके लिए में जितने भी चीज़े आपको बता उतनी कम पड़ेगी यह specific आपके business से relevant चीज़ है एक ऐसी heat point बनाओ कि जहां पर customer उस particular content को follow करें और ऐसा कुछ भी हम off-bit button या फिर कोई भी attracting जिसको call to action कहते है ऐसे कोई भी activities आप रख सकते हो जिसके तुरू आप customer को अपने side attract कर पाऊ stack your social media tough means create a presence on all social media के नहीं का मतलब है कि don't go with only single media target with the Twitter, Facebook और LinkedIn आप किसी के भी through target कर सकते हो but आप multiple social media पर अपने आपकी presence बढ़ाओ क्योंकि यह आपको SEO में भी help out करेगा बर social media marketing में भी help करेगा कि आप अलग-अलग interest वाली audience को अलग-अलग platform से target करें तो brand value increase करता है और आपको sales में भी support करेगा so set your social media engagement कि आप किस तरीके से user को एंगेज करना चाहते हो planning your resource to use यानि आप अपने पास जो resources वालबल है जैसे मैंने पास में बताई कि एक दो का time भी allocate करो तो मैं उस hours को भी particular budget wise convert करके calculate करना चाहूँगा क्योंकि मैं एक activity के पीछे time spent कर रहा हूँ तो time is equal to money है तो हम क्या सकते ही कि हम जो भी effort लगा रहे है उसको भी time में convert करो अगर आप वो खूद करें आपके team करें या फिर आप properly paid campaign के थूरू जाना चाहिए तो वो हर किसे के budget identify करो schedule को follow करो कि regular time पर हर कुछ-कुछ activity आपको social media पर करते रहना पड़ेगा तब या बैटर रिजल्ट कर पाऊगे measure your social media results जो भी आपने particular last में campaign run किया है उसके result को आप measured करो KPS को बार-बार follow करो कि आपके KPS किया थे और आपको अभी किस तरीके से आप उसको भी achieve कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो So, आपको पता चलेगा कि उसको आपको लेकर आगे बढ़ना चाहे कि नहीं बना चाहे Don't stick with any one process क्योंकि उससे might be एक level पर benefit मिलना बंद हो जाएगा आपको नए-ने concept को implement करते रहना पड़ेगा और result है उसको evaluate करते रहना पड़ेगा तब ही आपको पता चलेगा कि कौन सा वे आपके लिए best है हमें बहुत सारी audience social media पर मिलेगी बढ़ हमें उसमें से specific audience को target करना है यह एक बहुत ही fast growing area है जो आज की generation में में बताऊंगा कि latest young से लेके जो elder person है जो एक age के ऊपर के लोग है वो भी social media को ज्यादा तर use कर रहे है so basically अगर आप start करें अपनी brand के साथ तो आप ज्यादा ज्यादा benefit ले पाओगे might be अभी यह benefit आपको ना दे बट यह long term बे आपके लिए बहुत beneficial हो सकता है so start using social media for different marketing objectives जैसे हमने इस वीडियो में देखा setting up a social media strategies next video में हम देखेगे who is using social media